ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ 400 ਸਾਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਸੰਬੰਧੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੈੱਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਕਿਸ਼ਨ ਰੈੱਡੀ ਨੇ ਪ੍ਰੈੱਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ ਕਿਹਾ ਕਿ 20-21 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਣਗੇ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਤੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣਗੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਨ੍ਹਾਂ ਸਮਾਗਮਾਂ ਦੌਰਾਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਸਿੱਕਾ ਤੇ ਡਾਕ ਟਿਕਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜ ਤਖ਼ਤਾਂ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਕੇਂਦਰ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦਾ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ।
सत्संग होते रहते हैं, प्रार्थना होते रहते हैं। और गुरु तेग बहादुर जी का जिस जगह शेष कटी हुए हैं, शेष को लाकर उनके अंतिम संस्कार किया गया, उस स्थान पर भी रिकाबगंज गुरुद्वारे के नाम पर आज भी प्रार्थना होते रहते हैं। यह पर्व उनके बलिदान को जन जन तक पहुंचाना और युवा पीढ़ी, नया पीढ़ी, आज का पीढ़ी को प्रेरणा देने वाले इस इतिहास को बताने के लिए, उनका सैक्रिफाइस को बताने के लिए, उनको बलिदान को बताने के लिए भारत सरकार अलग-अलग कार्यक्रम किया है। 20 तारीख को माननीय गृह मंत्री एवं सहकार मंत्री आदरणीय अमित शाह जी इस समागम में पहले दिन भाग लेंगे। 20 तारीख को लाइट एंड शो तथा कीर्तन का आयोजन किया गया। इस दौरान 400 जत्थेदार के परिवार और 400 रागी सिंहों के जत कीर्तन करेंगे। गुरु तेग बहादुर जी के जीवन के प्रेरणा देने वाले प्रदर्शन भी रेड फोर्ट में 20 और 21 दो दिन लगाएंगे और 21 को 21 को भारत का प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी इस पर्व के समापन समागम में, समापन समागम में शामिल होंगे। उनकी याद में, उनके बलिदान के याद में आदरणीय प्रधानमंत्री के द्वारा एक पोस्टल स्टाम्प, डाक टिकट और कॉइन भारत सरकार के द्वारा जारी किया जाएगा। उसका आविष्कार भी होगा, लोकार्पण भी होगा। इस भव्य समागम के कार्यक्रम में भाग लेने के लिए देश के कोने-कोने से अनेक प्रमुख सिख संगत के महानुभाव हिस्सा लेंगे। हम सं-, संस्कृति मंत्रालय द्वारा हम प्रयास कर रहे हैं सब लोगों को इनविटेशन पहुंचाने के लिए। हम आप लोगों के द्वारा भी सभी प्रमुख हमारे सिख संगत के महानुभावों को आह्वान करता हूं इस भव्य कार्यक्रम में भाग लेने के लिए। अलग-अलग राज्यों से हम कुछ चीफ मिनिस्टर्स जिस स्टेट में एक कमेटी गठित किया गया था आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में, उसमें मु-, हाई लेवल कमेटी, उसमें 11 मुख्यमंत्री भी शामिल थे, उनको भी हम आमंत्रित कर रहे। और जिस जगह भी जो गुरुद्वारा है, प्रमुख गुरुद्वारा, सभी गुरुद्वारा के प्रबंधक कमेटियों को, उनके कार्यकारिणी सदस्यों को मैं आप लोगों के द्वारा आमंत्रित करता हूं। पहली बार भारत सरकार ने इसी कार्यक्रम को 60-70 वर्ष में कभी भी नहीं हुआ। इस बार आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के आदेश पर इस कार्यक्रम आज़ाद का अमृत महोत्सव के दृष्टिकोण से इस योजना किया गया। और देश में प्रमुख जत्थेदार और सिख नेताओं भी इस कार्यक्रम में भाग लेना चाहिए। भाग लेने के लिए हम प्रयास करें। इस समागम को भव्य और इतिहास बनाने के लिए हम प्रयास कर रहे। उसमें बाबा बलवीर सिंह जी बठिंडा, बाबा हरनाम सिंह जी खालसा अमृतसर, बाबा अवतार सिंह जी अमृतसर, सिंह साहब ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी जैसे अनेक प्रमुख सिख संगत के गुरुओं को भी हम बुला रहे, जत्थेदारों को भी बुला रहे। आज मैंने आपसे प्रधानमंत्री जी के और भारत सरकार की ओर से मैं सभी लोगों को अनुरोध करता हूं, इस कार्यक्रम में व्यक्तिगत इसमें भाग लेना चाहिए। आज़ाद का अमृत वर्ष में हम अलग-अलग कार्यक्रम कर रहे, भगवान बिरसा मुंडा से लेके आज़ाद के जितने भी बलिदान किया है, अनसंग हीरोज से लेके सुभाष चंद्र बोस जी लेके, हमके धर्म के लिए जो भी धर्म बचाने के लिए, भारत को आज़ादी लाने के लिए जितने भी लोग अलग-अलग आंदोलन किए हैं, बलिदान हुआ है, वो सब लोगों का याद करने के लिए, आज के नौजवान को आज के पीढ़ी के सामने लाने के लिए भारत सरकार की ओर से इस आज़ाद के अमृत महोत्सव में हम कार्यक्रम कर रहे हैं। ये कार्यक्रम लगातार चलेगा। इस 20-21 का कार्यक्रम, कार्यक्रम भी हमारे लिए, देश के लिए, देश के नौजवान के लिए ये कार्यक्रम प्रमुख कार्यक्रम है। इसलिए मैं सब लोगों से अनुरोध करता हूँ इस कार्यक्रम में भाग ले। मैं आप लोगों भी आमंत्रित करता हूँ।
ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ Chardikla Time TV ਨੂੰ ਤੇ ਲੇਟੈਸਟ ਅਪਡੇਟ ਪਾਉਣ ਲਈ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋ ਬੈਲ ਆਈਕਨ।